वहीं लोकसभा चुनाव से पहले भाजपा ने आठ जिलाध्यक्षों को बदल दिया है। बुधवार देर रात भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी ने यह आदेश जारी किया है। इस लिस्ट में लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला और पूर्व सीएम वसुंधरा राजे गुट के नेताओं को जगह दी गई है। ये बदलाव पांच मार्च को जारी की गई चौंतीस जिलाध्यक्षों की घोषणा के बाद किया गया है। जानकारी के अनुसार कहा जा रहा था कि इन नामों में राजे गुट के नेता शामिल नहीं है। इसी के चलते 48 घंटे के अंदर झुंझुनू, सीकर, टोंक, डूंगरपुर, कोटा शहर, कोटा देहात, बूंदी और बारां के जिलाध्यक्ष बदल दिए गए हैं। जहां बनवारी लाल सैनी को झुंझुनू का जिलाध्यक्ष बनाया गया है, तो वहीं अजीत मेहता को टोंक, हरीश पाटीदार को डूंगरपुर का जिम्मा सौंपा गया है। इधर राकेश जैन को कोटा शहर, प्रेम गोचर को कोटा देहात, सुरेश अग्रवाल को बूंदी का जिलाध्यक्ष बनाया गया है। वहीं नंदलाल सुमन को बारां का और कमल सिखवाल को सीकर भाजपा जिलाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। लोकसभा चुनाव से पहले ये बड़ा बदलाव भाजपा की ओर से किया गया है, जिसमें प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी ने आठ जिला अध्यक्षों को बदला है और इस लिस्ट में ओम बिरला और राजे गुट के नेताओं को तरजीह दी गई है। और लोकसभा चुनाव से पहले ये बहुत बड़ा बदलाव बीजेपी की ओर से किया गया है, जिसमें आठ जिला अध्यक्षों को बदला गया है। लिस्ट में बिरला और राजे गुट के नेताओं के नाम शामिल है। और इससे पहले जिस तरीके से Rajasthan में पहली लिस्ट का सामने आना और उसमें 25 में से 15 सीटों पर नाम सामने आना, वही सीपी प्रदेशा सीपी जोशी ने अपनी टीम का गठन करना और उसके बाद ये इस तरीके के बदलाव लगातार जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, बीजेपी अलर्ट मोड पर है और मिशन 25 को लेकर लगातार सक्रिय है।